Stand up comedian Munawar Farooqui, उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया है। उन पर धार्मिक भावनाओं को ठेस पहुंचाने का आरोप है। फारूकी के साथ चार अन्य लोगों को भी गिरफ्तार किया गया है। Court ने पांचों आरोपियों को न्यायिक हिरासत में भेज दिया है। फिलहाल ये मामला media से लेकर social media तक सुर्खियों में है। आइए जानते हैं क्या है पूरा मामला। Indore में एक जगह है जिसका नाम है छप्पन दुकान। यहाँ का मुनरो कैफे युवाओं में लोकप्रिय है। यहीं पर 1 जनवरी 2021 की शाम Munawar Farooqui का स्टैंड अप कॉमेडी शो चल रहा था। अचानक भीड़ के बीच से कुछ लड़के निकले। इन लोगों ने मंच पर पहुंचकर Munawar Farooqui का विरोध किया। इसके बाद ये लोग फारूकी और कुछ अन्य लोगों को लेकर थाने पहुंचे, जहां इनके खिलाफ एफआईआर करा दी। इस पूरे प्रकरण के दौरान कुछ लोगों ने वीडियो भी बनाए जो social media में घूम रहे हैं। क्या कहना है विरोध करने वालों का? Indore की बीजेपी विधायक हैं मालिनी गौड़, उनके बेटे हैं एकलव्य गौड़। एकलव्य एक हिंद रक्षक संगठन चलाते हैं। उनका दावा है कि मुनव्वर लगातार हिंदू धर्म को निशाना बना रहा था और गोधरा, अमित शाह, आरएसएस पर टिप्पणियां कर रहा था। मुनव्वर को पुलिस को सौंपने के बाद एकलव्य ने media से कहा, हमारे संगठन को इस कार्यक्रम की जानकारी थी, हमने टिकट खरीदे, वहां वही हो रहा था जो पहले होता रहा है। हिंदू देवी देवता, गोधरा, अमित शाह जी को लेकर बातें हुई, हमने इसका वीडियो बनाया है, हमारे पास एविडेंस है, हम ऑर्गेनाइजर और Comedian को थाने लाए और पुलिस को सौंप दिया। पुलिस का इस मामले में क्या कहना है? क्षेत्रीय सीएसपी बीपीएस परिहार का कहना है, मुनरो कैफे के मालिक ने इस कार्यक्रम की कोई अनुमति नहीं ली थी। साथ ही इस कार्यक्रम में 18 साल से कम उम्र के बच्चे भी मौजूद थे। सोशल डिस्टेंसिंग क्या थी, क्या टिप्पणी की गई है, वीडियो मिला है जिसकी जांच की जाएगी, उसके बाद जो कार्रवाई बनेगी वह करेंगे। पुलिस के मुताबिक जिस कैफे में शो हो रहा था उसके मालिक को इस शो की कोई जानकारी ही नहीं थी। पुलिस ने कहा कि मुख्ताज जैन ने कार्यक्रम की जानकारी होने से इनकार किया है। पुलिस ने कहा कि जैन ने शो के बारे में ना तो पुलिस को बताया और ना ही कोई अनुमति ली। इस मामले में और जानकारी के लिए हमने बात की तुकोगंज थाने के एसएचओ कमलेश शर्मा से। उन्होंने बताया कि पांच लोगों के खिलाफ एफआईआर दर्ज की गई है। आरोपियों को जेल भेज दिया गया है। इन पर धार्मिक भावनाओं को ठेस पहुंचाने का आरोप है। मुनव्वर का ऐसा कोई वीडियो पुलिस के पास नहीं है जिसमें वह आपत्तिजनक बातें कह रहा हो। कमलेश शर्मा ने बताया कि एक अन्य Comedian प्रखर का वीडियो पुलिस को मिला है। इसी वीडियो के आधार पर आईपीसी की धारा दो सौ पचानवे ए धार्मिक भावनाएं आहत करना के तहत मामला दर्ज किया गया है। प्रखर, प्रियम, नलिन, एडविन और Munawar Farooqui को गिरफ्तार किया गया है। न्यायिक हिरासत में भेजा गया। पुलिस ने सभी आरोपियों को Court में पेश किया, जहां से इनको 13 जनवरी तक के लिए न्यायिक हिरासत में भेज दिया गया है। एडीपीओ नरोत्तम कौरव ने बताया कि न्यायाधीश अमन सिंह भूरिया की Court में आरोपियों की पेशी हुई थी। आरोपियों की ओर से जमानत के लिए आवेदन किया गया था, जिसको Court ने अस्वीकार कर दिया और न्यायिक हिरासत में भेज दिया।
जानकारी के मुताबिक इस दौरान कुछ वकीलों ने आरोपियों पर हमले का भी प्रयास किया। एक वीडियो भी social media पर वायरल है जिसमें एक वकील पुलिस वालों के साथ बाइक पर बैठे एक शख्स को थप्पड़ मारता दिखाई दे रहा है। वेबसाइट सत्य हिंदी के मुताबिक गिरफ्तार किए गए आरोपियों के वकील अंशुमन श्रीवास्तव ने इस शिकायत को पूर्वाग्रह से ग्रसित बताया और कहा कि ये मामला राजनीति से प्रेरित है। वहीं एक अन्य न्यूज वेबसाइट की खबर के मुताबिक अंशुमन श्रीवास्तव ने अदालत में कहा कि एफआईआर में लगाए गए आरोप अस्पष्ट हैं। उन्होंने अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के संवैधानिक प्रावधानों का हवाला देते हुए उनको जमानत देने की गुहार लगाई। Munawar Farooqui कौन है? थोड़ा गूगल करने पर Munawar Farooqui से जुड़े तमाम वीडियो सामने आ जाते हैं। फारूकी गुजरात के जूनागढ़ के रहने वाले हैं, लेकिन काफी पहले ही अहमदाबाद शिफ्ट हो गए थे। देश के अलग-अलग शहरों में घूम-घूम कर अपने कार्यक्रम करते हैं और अपने कुछ वीडियोस के कारण दक्षिणपंथी संगठनों के निशाने पर रहते हैं। अपने एक वीडियो में फारूकी ने माफी भी मांगी थी और कहा था कि वे प्यार और खुशी फैलाना चाहते हैं, अगर उनके वीडियो से किसी को ठेस पहुंची है तो वे माफी मांगते हैं। Munawar Farooqui के परिवार के एक सदस्य का नंबर भी हमें मिला। हमने उनसे बात करने का भी प्रयास किया, लेकिन उन्होंने Munawar Farooqui को पहचानने से इनकार कर दिया। आपके लिए खबर लिखी हमारे साथी वरुण ने। मेरा नाम है दिव्यांशी। देखते रहिए The Lallantop. शुक्रिया।